हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मर्ज स्टडी पॉइंट में। आज हम बात करेंगे महत्वपूर्ण देशों की सीमा रेखाओं से संबंधित प्रश्नों के बारे में। तो देखते हैं क्वेश्चनों को दोस्तों। अड़तीस डिग्री समांतर रेखा किन देशों के मध्य है? भारत तथा बांग्लादेश, उत्तरी कोरिया तथा चीन, उत्तरी कोरिया तथा दक्षिणी कोरिया, भारत तथा चीन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उत्तरी कोरिया तथा दक्षिणी कोरिया। मैप में भी देख सकते हैं दोस्तों, ये एशिया का मैप है। दोस्तों चाइना के बराबर में यहाँ दो देश हैं छोटे छोटे, उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया। और दोस्तों इनके बीच में जो सीमा रेखा है वो अड़तीस डिग्री समांतर रेखा द्वारा बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 141 डिग्री पश्चिमी देशांतर किसके मध्य है? भारत तथा बांग्लादेश, उत्तरी कोरिया तथा चीन, अलास्का तथा कनाडा, भारत तथा चीन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अलास्का तथा कनाडा। इसे भी देख सकते हैं दोस्तों मैप के माध्यम से। ये उत्तरी अमेरिका का मैप है और इसमें देख सकते हैं आप अलास्का और कनाडा, इनके बीच में जो ब्लैक डार्क लाइन है इसे देख सकते हैं आप। ये 141 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा के द्वारा इन देशों के बीच में सीमा बनती है। दोस्तों अलास्का पर यूएसए का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएसए तथा कनाडा के बीच कौन सी सीमा रेखा है? 17 डिग्री समांतर रेखा, 38 डिग्री समांतर रेखा, उनचास डिग्री समांतर रेखा, 24 डिग्री समांतर रेखा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उनचास डिग्री समांतर रेखा। देख सकते हैं दोस्तों इसको भी देख सकते हैं दोस्तों, ऊपर कनाडा और नीचे यूएसए, और इन देशों देशों के बीच में जो सीमा रेखा बनती है वो उनचास डिग्री समांतर रेखा के द्वारा बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डूरंड रेखा किसके मध्य है? भारत तथा पाक, पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान, भारत तथा अफगानिस्तान, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान। दोस्तों सेकंड इसका राइट आंसर है। दोस्तों ये सीमा रेखा पहले भारत और अफगानिस्तान के बीच में थी, लेकिन बंटवारे के बाद जब पाकिस्तान बन गया तब से ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैगिनोट रेखा किन देशों के मध्य है? रूस तथा फिनलैंड, चीन तथा उत्तरी कोरिया, जर्मनी तथा पोलैंड, जर्मनी तथा फ्रांस। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा जर्मनी तथा फ्रांस। इसे भी देख सकते हैं दोस्तों मैप में। दोस्तों ये यूरोप का मैप है, आप देख सकते हैं फ्रांस और जर्मनी को इन इन दोनों के बीच में जो सीमा रेखा बनती है दोस्तों उसे ही मैगिनोट रेखा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडक्लिफ रेखा किन देशों के मध्य है? भारत तथा पाकिस्तान, चीन तथा पाकिस्तान, रूस तथा फिनलैंड या फिर चीन तथा पाकिस्तान। तो दोस्तों इसका आंसर होगा भारत तथा पाकिस्तान। ये सभी जानते होंगे, भारत तथा पाकिस्तान फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत तथा बांग्लादेश के मध्य कौन सी सीमा रेखा है? शून्य रेखा, डूरंड रेखा, मैकमोहन रेखा, चौबीस डिग्री अक्षांश रेखा। तो दोस्तों इसका आंसर होगा शून्य रेखा। भारत और बांग्लादेश के बीच जो सीमा है उसे शून्य रेखा के नाम से जाना जा सक जाना जाता है दोस्तों, जीरो लाइन के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूस तथा फिनलैंड के मध्य कौन सी सीमा रेखा है? दोस्तों हमें बताना है रूस और फिनलैंड के बीच जो सीमा रेखा बनती है उस रेखा को क्या कहते हैं? मैनहरीन रेखा, मैगिनोट रेखा, उनचास डिग्री समांतर रेखा, अड़तीस डिग्री समांतर रेखा। तो दोस्तों हम देख चुके हैं मैगिनोट रेखा को भी देख चुके हैं, उनचास डिग्री समांतर रेखा भी देख चुके हैं और अड़तीस डिग्री समांतर रेखा भी देख चुके हैं। दोस्तों जो इसका आंसर होगा वो होगा मैनरहीन रेखा। यही रूस और फिनलैंड के बीच सीमा बनाती है। मैप के माध्यम से भी देख सकते हैं। दोस्तों रूस और फिनलैंड को आप देख सकते हैं, जो बड़ा सा देश है वो दिख रहा होगा आपको, रूस और उसके बराबर में फिनलैंड, और इनके बीच जो सीमा रेखा है उसे मैनहरीन रेखा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैकमोहन रेखा किसके मध्य है? हमें बताना है कौन से देशों के मध्य मैकमोहन रेखा है। भारत तथा चीन, भारत तथा पाकिस्तान, भारत तथा बांग्लादेश, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा भारत तथा चीन। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंडनबर्ग सीमा रेखा किन देशों के मध्य है? जर्मनी तथा फ्रांस, जर्मनी तथा पोलैंड, रूस तथा फिनलैंड, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा जर्मनी तथा पोलैंड। ऑप्शन सेकंड इसका राइट आंसर होगा। देख सकते हैं दोस्तों इसको भी हम यूरोप के मैप में एक तरफ जर्मनी और एक तरफ पोलैंड और ब्लैक डार्क लाइन जो है इससे आप देख सकते हैं इसके बीच में जो सीमा रेखा है उसे ही हिंडनबर्ग रेखा के नाम से जाना जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौबीस डिग्री अक्षांश किसके मध्य है? गुजरात तथा पाकिस्तान, राजस्थान तथा पाकिस्तान, पंजाब तथा पाकिस्तान, जम्मू कश्मीर तथा पाकिस्तान। तो दोस्तों 24 डिग्री अक्षांश जो सीमा बनाता है वो गुजरात और पाकिस्तान के मध्य बनाता है। ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे सीमा रेखाओं से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन प्रश्न जो हमने देखे हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।